Hello friends, आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। इसे खाने के बाद आपका पेट भरेगा पर मन नहीं भरेगा। ये नाश्ता बहुत ही कम समय में एकदम सिंपल तरीके से एकदम झटपट से बन करके तैयार हो जाता है और इसे हम बनाएंगे बहुत ही कम तेल में। तो चलिए इस हेल्दी और टेस्टी नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको इस नाश्ता की recipe पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिएगा और नहीं पसंद आए तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है और बाउल में 1 कप जितना गेहूं का आटा ले लेंगे और ये नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी और ऊपर की लेयर इसकी क्रिस्पी बने उसके लिए 2 चम्मच चावल का आटा ले लेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं हो तो आप 2 चम्मच सूजी भी ले सकते हैं। इसमें 1 चुटकी जितना हल्दी पाउडर डालेंगे जिससे नाश्ते में कलर बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्च ले लेंगे। थोड़ा सा किचन किंग मसाला मैं यहाँ पर डाल रही हूँ, अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसकी जगह पर गरम मसाला भी ले सकते हैं। आधा चम्मच के करीब भुना हुआ जीरा का पाउडर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
मसालों
को आटे में मिक्स कर लेने के बाद इसमें 1 छोटी चम्मच ऑयल डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब सारी चीज़ों को फिर से हाथों से ही मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेने के बाद इसमें 1 कप पानी डालेंगे और पानी थोड़ा थोड़ा कर करके डालेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डाल लीजिएगा, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएगी और गुठलियाँ पड़ जाएगी तो नाश्ता हमारा अच्छा नहीं बन पाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डाल रही हूँ और इसे घोलती जा रही हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने आटे में पूरा 1.5 कप पानी डाल करके इसको अच्छी तरह से घोल लिया है और मिश्रण हमारा एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है। इसमें मैंने पूरा 1.5 कप पानी डाला है। आपके आटे की क्वालिटी पर निर्भर करता है कि आपको इसमें थोड़ा सा कम या फिर थोड़ा सा ज़्यादा भी पानी लग सकता है। तो यहाँ पर घोल बन करके तैयार हो चुका है। इसे हम कवर करके 2-3 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं और इधर हम कुछ सब्जियों को काट लेते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक टमाटर ले लिया है, एक प्याज ले लिया है, एक शिमला मिर्च ले लिया है, छोटा सा टुकड़ा गाजर लिया है, 2 हरी मिर्च लिया है। सारी चीज़ों को हमने टुकड़े में काट कर लिया है। इसे हम एक चॉपर में डाल लेंगे और इसे एकदम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। चॉपर में इसे चॉप करने से क्या होता है कि बहुत ही जल्दी एकदम बारीक बारीक सब्जियां चॉप हो जाती है। आपके पास चॉपर नहीं हो तो आप चाकू से भी सब्जियों को एकदम बारीक बारीक चॉप कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी सब्जियां एकदम बारीक चॉप हो चुकी है और इधर आटे को भी रेस्ट पर रखे हुए 3-4 मिनट हो चुका है।
इन सब्जियों को हम बाउल में ही डाल लेंगे। फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है और सामग्री हमें हमारे घर में ही मिल जाती है, जिससे हम रोटी और सब्जी बनाते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो सब्जियां खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। उन बच्चों को आप इस तरह से बहुत ही चालाकी से ढेर सारी सब्जियां खिला सकते हैं। बहुत ही पसंद आएगा उनको, इतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा कि रोज़ रोज़ वो आपसे इसकी मांग करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने सारी सब्जियों को इसमें मिक्स कर लिया है। साथ में थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया भी डाल लिया है, जिससे नाश्ता का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और इसका लुक भी अच्छा सा आ जाएगा। अब इस नाश्ते का टेस्ट थोड़ा सा और बढ़ जाए उसके लिए एक तड़का पैन में हमने एक छोटी चम्मच ऑयल को गरम कर लिया है। उसमें थोड़ा सा जीरा डाल लिया है, थोड़ा सा काला वाला सरसों डाल लिया है और थोड़ा सा तेल डाल लिया है। सारी चीज़ों को हल्का सा चटकने देंगे। सारी चीज़ें जब अच्छी से चटक जाएगी तब इन्हें हम इसी आटे और सब्जी वाले घोल में डाल लेंगे। इस तड़के को डाल लेने से इस नाश्ते का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। फिर से इसको मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा नाश्ते के लिए बैटर बन करके तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसको घोलने में मैंने केवल 1.5 कप पानी का ही यूज किया था, उससे ज़्यादा पानी का यूज नहीं किया था। बैटर एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए अब नाश्ता बना लेते हैं। उसके लिए हमने एक तवा ले लिया है और तवा को गरम कर लिया है। तवा को गरम हो जाने के बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। बहुत ज़्यादा ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये नाश्ता बहुत ही कम तेल में बन करके तैयार हो जाता है। मैं यहाँ इस नाश्ते को बनाने के लिए तवा का यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो पैन का भी यूज कर सकते हैं। तवा पर ऑयल लगा लेने के बाद इस तरह से हम एक एक चम्मच भर करके बैटर को लेते जाएंगे और हल्का सा इसको फैला लेंगे। बहुत पतला इसको नहीं करेंगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे और इसको ऊपर से कवर कर लेंगे। मैं यहाँ इस नाश्ते को थोड़े छोटे साइज़ में ही बना रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें बड़े साइज़ में बना सकते हैं। और मैं यहाँ पर एक बार में एक ही नाश्ता सेक रही हूँ, आप चाहें तो 2 या 3 भी सेक सकते हैं। नाश्ता जब एक तरफ से सिक जाएगा तब इसे दूसरी तरफ पलट लेंगे। नाश्ता बहुत ही जल्दी सिक करके तैयार हो जाता है, सिकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो देखिए ये हमारा एक नाश्ता बहुत ही जल्दी सिक करके तैयार हो चुका है। नाश्ता देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे उसके लिए ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और थोड़े से कटे हुए हरा धनिया से इसको सजा लेंगे और नाश्ते को दोनों ओर से उलट पलट करके सेक लेंगे। नाश्ता को सेकते समय गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पर नाश्ते को नहीं सेकेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा एक नाश्ता सेक करके तैयार हो चुका है। इसी तरह से सारे नाश्ते को हम सेक करके तैयार कर लेंगे।
नाश्ता को डाल लेने के बाद ऊपर से कवर करेंगे और जब ऊपर की लेयर ड्राई हो जाएगी तो कवर को हटा लेंगे और इसे पलट देंगे और उलट पलट करके दोनों ओर से इसको लो फ्लेम पर हल्का सा गोल्डन होने तक सेक लेंगे। आप देख सकते हैं कितने फटाफट से हमारा नाश्ता सेक करके तैयार हो रहा है। लीजिए फ्रेंड्स, हमने सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लिया है और नाश्ता देखने में कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और नाश्ता जितना देखने में सुंदर लग रहा है ना फ्रेंड्स, खाने में भी उससे कहीं ज़्यादा अच्छा लगता है और ये बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला नाश्ता है। फ्रेंड्स, आप भी इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए।